हेलो दोस्तो एक पर फिर से बहुत बहुत स्वाकत है आप सभी मित्रों का अपने यूटूब चेनल पर दोस्तो अब आप अपने मौल फोन से खर बेटे अपने आधार कार्ड में मौल नंबर को लिंक कर सकते हैं अब चाहे तो इसमें Gmail AIR को भी link कर सकते हैं आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है आप अपने मौल फोन से कर सकते हैं है तो चलिय दूसतो हम आपको इस प्रोसेस की बारे में बता दीती हैं कि आप को क्या क्या करना है तो दूस्तों हुआ है घूँ सबसे पहले आपको और आड़ाना है उसकी करनी के बाद कुछ इस प्रकार से एक इंटरफेस ओपन होके आपके सामने आ जाएगा तो यहां पर आपको अपने नाम डाल देना है अपना पूरा डाल देना है और जीमिल आइडि़े को भी हम पर फील कर देना है उसके बाद मुझा trzeba लबर ढाल देना है अब यहाँ पर दो option है जो कि आपको बारी की से देखने हैं तो हमें select service पर click करना है उसके बाद बहुत सारी services आपको देखने को मिल जाएंगी तो हमें यहाँ आपन नीचे आ जाना है आपको एक option मिलता आई पी पी बी आधार service तो हमें इस पर simple सा click कर देना है क्लिक करने के बाद आपको नीचे यहाँ पर select कर लेना है कि आपको 5 साल के बच्चे का आधार enrollment करना है या आपको mobile number update या Gmail ID को link करना है तो हमें second option को choose कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपको request OTP पर simple सा click कर देना है दोस्तों आपके mobile number पर एक OTP send किया जाएगा reference number आपको यहाँ पर reference number भी मिल जाएगा इसके बाद आप इसको ट्रेक भी कर सकते हैं आप ऊपर आएंगे तो हैं पर click to track है और request पर click कर दोना है क्लिक करने के बाद आपको reference number जो मिला है इसको डाल देना और उसके बाद फैस्ट डेटिल पर क्लिक कर देना है जैसे आप फैस्ट डेटिल को करते हैं तो आपके डेटिल आ जाएगी कि आपका एप्लिकेशन कहां तक पहुंच चुका है और कब तक आपके पास पोस्ट मैं आएगा और आपकी जो वाइव मेटर करके आपका मॉल करो या फिर महफिल जमाओ मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए